शुरुआत में हम देखते हैं ये भी सिस्टम को ओपन करता है और कहता है सिस्टम जॉब को चेंज करो। के साथ उसके सामने एक सिस्टम आती है जहाँ पे उसे बताया जाता है कि जॉब चेंज सिस्टम शुरू कर दी गई है। ये देखते हुए वो मन मन कहता है तो ये है जॉब सिस्टम। इसी के साथ वो अपने सामने कई सारे जॉब को देखता है जिसमें से एक प्रोफेशन मेज होता है। ये एक लॉन्ग रेंज प्रोफेशन है जहाँ मैजिक का यूज किया जाता है। ये देखते हुए ये भी मन मन कह रहा होता है लॉन्ग रेंज जॉब ये काफी ज्यादा बढ़िया है, ये सुनने में बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है। तभी सिस्टम उसे वॉरियर प्रोफेशन के बारे में बताता है जिसमें तुम अपने हिसाब से वेपन को चूज कर सकते हो और ये कॉम्बैट टाइप प्रोफेशन है जिसमें लिमिट को सरपास किया जाता है। ये देखते हुए ये भी कह रहा होता है मुझे ये काफी ज्यादा पसंद आई। इसी के साथ आखिरी प्रोफेशन बुद्धिस्ट मॉन्क, कंपैशनेट और मर्सीफुल, जो कि दुनिया के सभी बीइंग्स को ज्ञान देने वाला है। और ये तीनों प्रोफेशन देखते हुए ये भी कह रहा होता है मुझे क्या सूट करता है मैंने तय कर लिया है और ये चीज है वॉरियर जॉब। और ये कहते हुए वो उसे चूज करता है, उससे कि उसकी प्रोफेशन चेंज हो जाती है जिसके ट्रांसफॉर्मेशन में उससे काफी ज्यादा दर्द होने लगता है, लेकिन कुछ ही देर में उसकी प्रोफेशन चेंज हो जाती है। ये देखते हुए वो कह रहा होता है हालांकि सच में ये काफी ज्यादा दर्दनाक था, लेकिन ऐसा लगता है कि मैं अपने पूरी बॉडी में पावर को महसूस कर सकता हूँ। ऐसा लगता है कि मेरी बॉडी पहले से बढ़ चुकी है। इसी के साथ वो शावर करते हुए अपने स्टेटस को देख रहा होता है जहाँ पे उसकी पावर लेवल बहुत ही ज्यादा बढ़ चुकी होती है। ये देखते हुए वो काफी ज्यादा खुश होता है और कहता है मेरी कॉम्बैट पावर पहले से तीन गुना ज्यादा हो गई है और मैं आसानी से उस ग्रिफिन किंग को हरा सकता हूँ। ये कहते ही वो एक जगह बैठ जाता है और कहता है नॉर्मल मास्टर के लिए उनसे मुझे एक्सपीरियंस पॉइंट पाना ये काफी ज्यादा हार्ड होगा। ऐसा लगता है कि फॉरेस्ट में जाने का समय आ चुका है, अब मुझे बड़ा शिकार करना पड़ेगा। तभी सिस्टम उसे एक मेन क्वेस्ट देता है और उसका main quest path of war god होता है, जहाँ पे उसकी क्वेस्ट कंटेंट उसकी मार्शल आर्ट्स के लिए दस मिलियन लोगों से तारीफ सुननी होगी। इसी के साथ उसे एक साइड क्वेस्ट भी दी जाती है जहाँ पे उसे अपने एज को दिखाना है। ये देखते हुए वो कह रहा होता है ये तो मुझे फॉरेस्ट में जाने के लिए मजबूर कर रहा है, अगर यही मामला है तो ठीक है, मुझे वाइल्डरनेस के डेंजर का एक्सपीरियंस करना होगा। और कुछ समय बाद वो क्विंगचेंग सिटी के एडवेंचरर गिल्ड में पहुंच जाता है, जिस बिल्डिंग को देखते हुए वो कह रहा होता है ये तो बहुत ही ज्यादा बड़ा है, तो क्या यही वाइल्डरनेस प्लेस है जहाँ वाइल्डरनेस एक्सप्लोरेशन क्वेस्ट जारी किया जाता है एडवेंचरर गिल्ड। इसी के साथ वो अंदर चले जाता है जहाँ पे एक बंदा कह रहा होता है गोल्डन विंग टाइगर किंग का शिकार करंटली फोर्थ थर्ड रैंक का वॉरियर है, मैं जल्दी से अपनी एट्रीब्यूट को अवेकन करना होगा, हिम्मत और समझौता ये सब बांट दिया जाएगा, तो पहले और पहले पाओ। इसी के साथ और एक तरफ एक आदमी चिल्ला रहा होता है और कहता है वन हंड्रेड स्नेक गैल ब्लेडर्स को टेन थाउजेंड स्नेक केव से इकट्ठा करना, ये बहुत ही ज्यादा बढ़िया मिशन है और इसका रिवॉर्ड एट मिलियन अर्थ कॉइन है और इसके लिए सेकंड रैंक अवेकेंड इंडिविजुअल्स और हाई आर रिक्वायरमेंट की जरूरत है। ये एक बड़ा मौका है। तो ये सब देखते हुए ये भी मन मन कह रहा होता है ये मेरे पिछले लाइफ के ऑनलाइन गेम के गिल्ड जैसा क्यों महसूस हो रहा है, लेकिन एडवेंचर गिल्ड के लगभग अस्सी परसेंट मेंबर अलग अलग जगह में अवेकन हुए हैं और अवेकन इंडिविजुअल की स्टेटस काफी ज्यादा हाई है। तभी वहाँ पे एक लेडी आती है और ये भी इसे कह रही होती है लिटिल ब्रो, क्या तुम कोई न्यूबी हो, क्या तुम्हें मदद की जरूरत है? अगर तुम्हें मदद चाहिए तो तुम बड़ी बहन से बोल सकते हो, ये तुम्हारी बड़ी बहन दूसरों की मदद करने में सबसे ज्यादा खुश होती है। एंड ये जो लेडी होती है ये मीन्यू शी होती है। ये देखते हुए ये भी उसे कह रहा होता है आंटी नहीं, मैं तो बस यहाँ पे देखने के लिए आया था। ये सुनते हुए सी काफी ज्यादा गुस्सा होती है और उससे कहती है क्या क्या तुम किसी आंटी बुला रहे हो? ये सुनते हुए ये भी घबराने लगता है और मनी मन कहता है मैं अब हाई स्कूल के सेकंड ईयर में हूँ और मैं तुम्हें आंटी नहीं कहूंगा तो क्या कहूँ, वैसे भी तुम तो बूढ़ी हो चुकी हो। तभी शी उससे कह रही होती है तुम छोटे कमीने अब तुम मुसीबत में हो। तभी उसके पीछे से लुओ यांग और क्विंगशान आते हैं। वो उससे कहती है तो अजीब लड़के तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? ये सुनते हुए वो काफी हैरान होता है। इसी के साथ वो काफी तेजी से अंकल लुओ के पास जाता है और खुशी होते हुए कह रहा होता है अंकल लुओ आपको देख के काफी ज्यादा अच्छा लगा। तो ये सुनते हुए क्विंगशान कह रहा होता है ठीक है बस हो गया, वैसे मैनुशी मुझे इस मामले को फेस करने दो। ये सुनते हुए वो काफी ज्यादा हैरान होती है और वहाँ से जाते हुए कह रही होती है बच्चे इस बार तुम बच गए लेकिन अगली बार मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। उसे देखते हुए ये भी कह रहा होता है अंकल क्या इस एडवेंचर गिल्ड में सभी लोग अजीब है? तो क्विंगशान कह रहा होता है ये कई सालों से वाइल्ड फायर में लड़ रहे हैं और मौत से स्ट्रगल कर रहे हैं। और वो ये भी को देखते हुए कह रहा होता है अरे रुको एक मिनट, तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? तो ये सुनते हुए ये भी कहता है मैं भी वाइल्ड फायर में जाके एक्सपीरियंस लेना चाहता हूँ, ये काफी ज्यादा बढ़िया होने वाला है। तो लुओ से कहती क्या ये तुम क्या कह रहे हो, वाइल्ड फायर चारों तरफ से खतरे से भरा हुआ है और तुम्हारे बातों से ऐसा लगता है कि तुम जरूर एक घंटे के अंदर ही वहाँ पे मारे जाओगे। तो ये भी उसे कह रहा होता है चिड़चिड़ी औरत मेरे बारे में बात मत करो, मुझे नहीं लगता कि तुम इससे बेहतर हो। तो ये सुनते हुए लुओ चिल्लाते हुए उसे कह रही होती है तुम कमी न कह के तुम ऐसा कैसे बोल रहे हो, क्या तुम मौत की तलाश कर रहे हो? तो ये भी कहता ठीक है फिर आजा, मैं तुझसे नहीं डरता। लुओ से कहते कमीने चूंकि तुम मरना चाहते हो तो मैं तुम्हारी इच्छा पूरी करूंगी। ये भी कहता तो ठीक है कौन किसकी इच्छा पूरी करेगा ये तो तुम्हें पता चल जाएगा। और वो दोनों झगड़ा करने लगते हैं जो कि देखते हुए सभी लोग काफी ज्यादा खुश हो रहे होते हैं। ये देखते हुए क्विंगशान उन दोनों को लेते हुए वहाँ से चले जाता है और ये भी को बहुत ही जोरों से घुसा मारता है, जो कि देखते हुए ये भी कह रहा होता है अंकल तुम तो काफी ज्यादा रूथलेस हो। तो वो कहते हैं मुझे नहीं पता कि तुम्हारी स्किल कितनी ज्यादा पावरफुल है, लेकिन एडवेंचर गिल्ड छिपे हुए ड्रैगन और क्राउचिंग टाइगर से भरा हुआ है, ये काफी ज्यादा खतरनाक हो सकता है, तो बेहतर यही होगा कि तुम कोई भी परेशानी पैदा ना करो। ये भी कहता है हाँ मैं समझ गया। क्विंगशान उससे कह रहा होता है तुम्हारी ताकत के साथ एक्सपीरियंस पाने के लिए कुछ स्कैटर्ड मॉन्स्टर्स को मारना, इससे तुम्हें एक्सपीरियंस मिल सकता है जिससे कि तुम अपने पावर में सुधार कर सकते हो। लेकिन यांग ने जो कहा है वो बिल्कुल सही है, वो वाइल्डरनेस बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। ये सुनते हुए ये भी कहते हैं अंकल आपने तो बहुत दूर तक यात्रा की है, मतलब कि सफर किया है, तो मुझे जंगल के सिचुएशन के बारे में बताओ। तो ये सुनते हुए वो कह रहे होते ठीक है मैं तुम्हें बताता हूँ, क्विंगचिंग सिटी के बाहर का एनवायरनमेंट काफी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन सबसे खतरनाक आसपास के चारों ओर फोर मेजर डेंजर जोन हो सकता है। ये देखते हुए ये भी काफी हैरान होता है और उससे कहते हैं क्या फोर मेजर डेंजर जोन्स, आखिर ये क्या है? तो वो कह रहे होते हैं ईस्ट में फियर्स टाइगर माउंटेन जहाँ हजारों फेरोशियस बीस्ट रहते हैं, गोल्डन विंग टाइगर किंग इस जगह को डोमिनेट करने वाला लीडर है। उसी के साथ वेस्ट की ओर मडी वाश में जहाँ बस कुछ ही फियर्स मॉन्स्टर है, लेकिन कदम ही कदम पर वो काफी ज्यादा खतरनाक है। ब्रूटल और ferocious double headed crimson dragon वहाँ पे रूल करता है, जो भी वहाँ पे एंटर करता है वो उसे काट देता है। इसी के साथ साउथ की ओर फ्लावर सी है जो कि देखने में बहुत ही ज्यादा सुंदर है, लेकिन सच में वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। वहाँ का ruler thousand arm flower demon है जो कि लोगों को सोख कर एंजॉय करता है। और इसी के साथ यहाँ माउंट लू है जो किंग चेंग सिटी से 300 मील दूर है, जहाँ किंग चेंग सिटी के पास सबसे ज्यादा फियर्स मॉन्स्टर है वो स्टोन स्टैचू घोस्ट किंग है। ये किंग चेंग सिटी के बाहर फोर मेजर डेंजर जोन्स है, इसीलिए तुम्हें बाहर नहीं जाना चाहिए। और इसके अलावा दूसरी जगह भी काफी ज्यादा खतरनाक है। ये सुनते हुए ये भी मनी मन कहता है इतने सारे फियर्स मॉन्स्टर, उन्हें मारकर तो मैं काफी ज्यादा लेवल अप कर सकता हूँ और ये मेरे लिए एक अच्छा मौका है। ये कहते हुए वो काफी ज्यादा खुश हो रहा होता है, जो कि देखते हुए क्विंगशान मनी मन कहता है आखिर ये बच्चा इतना ज्यादा एक्साइटेड क्यों लग रहा है। वो उसे कहता है वैसे भी अगर तुम अपनी ताकत में सुधार करना चाहते हो तो बस कुछ स्कैटर फियर्स मॉन्स्टर है जिनसे तुम्हें डील करना है, तो तुम ये कर सकते हो और जिससे तुम्हें वाइल्डरनेस के डीप में जाने की कोई भी जरूरत नहीं है। ये भी कहता है चिंता मत करो अंकल, मुझे पता है कि मुझे क्या करना है। और वो मनी मन कहता है समय सबसे जरूरी है, अब मैं सिटी को छोड़ रहा हूँ। इसी के साथ सीन चेंज होता है, हमें क्विंगचेंग सिटी के डिफेंस वॉल को दिखाया जाता है जहाँ से ये भी भागने की कोशिश करता है। तो उसे देखते हुए एक गार्ड कह रहा होता है ये मिलिट्री रेस्ट्रिक्टेड एरिया है, तुम यहाँ से नहीं जा सकते हो। इसी के साथ वो उसके पास आते हुए कह रहा होता है क्या तुम्हारे पास पास है बच्चे, आखिर तुम सिटी से बाहर क्यों जा रहे हो। ये देखते हुए ये भी घबराने लगता है और उसके पीछे इशारा करते हुए कह रहा होता है देखो वहाँ पे एक फ्लाइंग फियर्स मॉन्स्टर है और वो हमारी तरफ ही आ रहा है, जो कि देखते हुए वो सोल्जर घबरा जाता है और पीछे देखते हुए कह रहा होता है कहाँ वो कहाँ पे है। तभी वो देखता है कि उसके पीछे तो कोई नहीं है, जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है यहाँ पे तो कोई नहीं है। इसी के साथ वो ये भी की तरफ देखता है लेकिन ये भी वहाँ से गायब हो जाता है। ये देखते हुए वो कहता है क्या आखिर ये बच्चा कहाँ चले गया, आखिर ये बाहर क्यों जा रहा है, क्या ये मरना चाहता है। और वो जीजियन टाउन में चले जाता है जहाँ पे काफी सारे मॉन्स्टर होते हैं, जो कि देखते हुए वो मन मन कह रहा होता है ये सिटी का बाहरी इलाका है, ये सचमुच एक खंडर है। जहाँ पे उसे एक सिस्टम नोटिफिकेशन आती है और उसे बताया जाता है कि रेड आइड जायंट रेड उसके सामने है जिसकी लेवल फाइव है। तो ये देखते हुए वो अपने स्पीयर को बाहर निकालता है और उसके ऊपर अटैक करते हुए कहता है सबसे पहले मैं अपने स्किल को तुम्हारे ऊपर ट्राई करूंगा। इसी के साथ ये कहते हुए वो उस पर अटैक करता है और उसे मार डालता है। तो कह रहा होता है तुम तो एक हिट के भी लायक नहीं हो। और वो मनी मन कहता है ये तो वो मॉन्स्टर हंटिंग लाइफ है जो कि मैं बचपन से जाता था, ये काफी अच्छा है। लेकिन दूसरी तरफ ये आवाज सुनते हुए बहुत सारे यानी कि सैकड़ों रेड आइड जायंट रेड बाहर निकलते हैं और उसके ऊपर अटैक करते हैं। ये देखते हुए ये भी कहता है अगर ये अकेले आए तो ये वर्क नहीं करेगा, तो इसलिए इन लोगों ने ग्रुप बना लिया। तो चलो ठीक है, इस टाइम मुझे अपने न्यू मूव को ट्राई करना चाहिए। और इसी के साथ वो अपनी वॉरियर टेक्निक को इस्तेमाल करता है और अपने एक ही अटैक के साथ उन सारे के सारे मॉन्स्टर को मार डालता है। इसी के साथ उसे कई सारे एक्सपी पॉइंट मिलते हैं और बाद में वो सारे के सारे मॉन्स्टर का तंदूरी बना के खा रहा होता है। और उन सबको खाने के बाद वो कह रहा होता है ये तो काफी ज्यादा बढ़िया है, मेरा पेट तो भर चुका है, ये मीट तो काफी ज्यादा लाजवाब थे, मुझे खा के तो मजा आ गया। तभी उसके ऊपर एक अटैक होता है। ये देखते हुए वो काफी ज्यादा घबराता है और तभी उसके सामने एक बड़ा सा टाइगर आता है। लेकिन जैसे वो टाइगर उस पर अटैक करता है वैसे ही ये भी उसके पीछे चले जाता है और उस पर बहुत ही जोर से अटैक करते हुए उसे मार डालता है। एंड ये जो टाइगर ये गोल्डन विंग टाइगर है, इसकी लेवल 15 और कॉम्बैट पावर 900 होती है।
ये देखते हुए ये भी कह रहा होता है, हमारी कॉम्बैट पावर एक हजार से कम है और तुम मुझसे पंगा लेना चाहते हो, खैर अब तुम मारे गए हो। वैसे मैं जानना चाहता हूँ कि आखिर इस टाइगर का टेस्ट कैसा है। तभी वो उसके नाम को देखते हुए कह रहा होता है, रुको, ये तो गोल्डन विंग्ड टाइगर है। ये टाइगर्स का ये ग्रुप आखिर ये किस तरह का मॉन्स्टर है? ये टाइगर हमेशा से ही ग्रुप में होते हैं और ऐसा लगता है कि उनकी टीम यहाँ पे आने वाली होगी। इसके साथ ये कहते हुए वो भागने लगता है और उसके पीछे पीछे गोल्डन विंग टाइगर की टीम आ रही होती है, जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है धिक्कार है, ये इतने सारे क्यों है, मुझे तो काफी ज्यादा डर लग रहा है। और वो मनी मन कहता है अगर ये ऐसे चलता रहा तो देर सवेर में पकड़ा जाऊंगा, ऐसा लगता है कि मुझे उस चीज का इस्तेमाल करना होगा। और ये कहते वो ग्रिफिन आर्मर का इस्तेमाल करता है और कहता है ये ग्रिफिन बैटल आर्मर ये उड़ने के लिए काफी अच्छा है, नहीं तो शायद मैं उनके बीच फंस जाता। और ये कहते हैं वो वहाँ से निकल रहा होता है। वो कहता है ये वाइल्डरनेस काफी ज्यादा खतरनाक है और ये टाइगर्स मेरा पीछा कर रहे हैं, लेकिन अगर इन्हें मजा आ रहा है तो ठीक है, अब मेरी बारी। ये कहते हुए वो अपनी ड्रैगन डिसेंडेड फिनिक्स स्लैश का यूज करता है, जिससे कि वो सारे के सारे टाइगर मारे जाते हैं और ये भी को इससे काफी सारे पॉइंट मिलते हैं। वो ये देखते हुए कह रहा होता है गोल्डन विंग टाइगर, इन्होंने मुझे 2000 पॉइंट दिया है, तो अगर मैं एक दर्जन और मार दूं तो शायद मैं लेवल अप कर सकता हूँ। और ये अभी भी टाइगर माउंटेन की पहाड़ी का इलाका है, तो शायद मुझे गहराई तक जाना चाहिए। तभी उसे कुछ अजीब सा महसूस होने लगता है और उसकी एनर्जी बहुत ही ज्यादा कम होती जाती है। वो कह रहा होता है ड्रैगन डिसेंडेड फिनिक्स स्लैश ये बहुत ही ज्यादा स्टेमिना कंज्यूम करता है, इससे मैं रेगुलर मूव नहीं कर सकता, ये काफी ज्यादा बेकार है। और इसके अलावा मेरे लिए यहाँ की एक्सपीरियंस काफी ज्यादा कम है। मैंने अभी अभी गोल्डन विंग टाइगर के एक ग्रुप को मारा है, ऐसा लगता है कि मुझे पहले अपनी स्टेमिना को रिस्टोर करना होगा। हालांकि ये गोल्डन विंग टाइगर्स हंटिंग करना और भागना समझते हैं। ये फ्रोसियस बीस्ट काफी ज्यादा चालाक है। के साथ कुछ समय बाद हम देखते हैं कि जंगल में एक हिरन होती है और इस हिरन को ये भी नहीं रखा होता है एक चारा के रूप में। तभी एक टाइगर आते उस पर अटैक करता है, लेकिन ये भी उसे मार डालता है और हिरन को देखते हुए कह रहा होता लगता है चारा लगभग मर चुका है। इसी के साथ काफी ज्यादा देर हो चुकी होती है और वहाँ पे कोई भी गोल्डन विंग टाइगर नहीं आया होता, जो कि देखते हुए ये भी कह रहा होता है ऐसा लगता है कि ये गोल्डन विंग टाइगर बहुत ही ज्यादा चालाक है और वो सब एक साथ है। जब वो अकेले होते हैं तो इन्हें मारना ज्यादा मुश्किल नहीं होता, बस मुझे कुछ और कोई मारना है फिर मैं लेवल अप कर पाऊंगा। और वो आगे बढ़ते हुए कह रहा होता है रहने दो, इसे भूल जाओ, चलो देखते हैं क्या कोई और फेरोसियस मॉन्स्टर है। अभी वो दूर से एक गोल्डन विंग टाइगर को देखता है, जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है ऐसा लगता है कि वो टाइगर अकेला है, तो शायद मैं उसे मार सकता हूँ। और ये कहते हुए वो काफी तेजी के साथ वहाँ पे चले जाता है। तभी उसे देखते हुए काफी ज्यादा हैरान होता है और कहता है ये क्या मजाक है। और वो जो गोल्डन विंग टाइगर होता है वो काफी ज्यादा बड़ा होता है, इसकी लेवल 25 होती है और इसकी कॉम्बैट पावर 3000 होती है। ये देखते हुए ये भी कह रहा होता है क्या ये कोई टाइगर है, ये तो एक व्हेल से भी काफी ज्यादा बड़ा है। तभी वो टाइगर की आँख खुलती है और वो उसे देख लेता है। ये देखते हुए ये भी कहता है क्या उसने मुझे देख लिया। वो टाइगर आगे बढ़ता है और काफी तेजी के साथ उस पर अटैक करता है, जिसकी वजह से ये भी उस अटैक के साथ उड़ते हुए काफी ज्यादा दूर जाके गिरता है।
ये भी उठते हुए कह रहा होता है धिक्कार है ये गोल्डन विंग टाइगर किंग, ये काफी ज्यादा टेरिफाइंग है। तभी इसके पीछे कुछ और मॉन्स्टर लग जाते हैं जो कि देखते हुए वो भाग रहा होता है और कहता है मेरा लक ये तो कितना ज्यादा बेकार है, ये इतना बुरा कैसे हो सकता है। और इसी के साथ वो वर्टिकल चॉप और हॉरिजॉन्टल स्वीप का अटैक करता है जिससे कि वो उन सारे मॉन्स्टर को मार डालता है। इससे उसकी लेवल इलेवन हो जाती है और जहाँ पे उसकी एट्रीब्यूट बहुत ही ज्यादा बढ़ जाती है। ये देखते हुए वो कह रहा होता है फाइनली मैंने लेवल अप कर लिया है, ये शाकाहारी मॉन्स्टर के नंबर्स काफी ज्यादा है, इनकी वजह से मैं बहुत ही ज्यादा थक गया हूँ। और वो मन मन कह रहा होता है सिटी के बाहर कई सारे मॉन्स्टर है और गवर्नमेंट इसे अभी तक साफ नहीं कर पाई, मुझे डर है कि मॉन्स्टर किंग के साथ कुछ समझौता हो गया है, ये वर्ल्ड काफी ज्यादा डेंजरस है तो मुझे जल्दी से लेवल अप करना होगा। तो क्या मैं वापस जाने से पहले लेवल ट्वेल्व तक पहुंच जाऊंगा? ये कहते वो उनकी लाश को देख रहा होता है और कहता है शाकाहारी मॉन्स्टर नरिशमेंट के लिए काफी ज्यादा ग्रेट होते हैं और यहाँ पे ये बहुत सारे हैं, तो मैं हैरान हूँ कि क्या मेरी इन्वेंट्री इन सबको पकड़ सकती है। वैसे मेरी स्ट्रेंथ इन शाकाहारी मॉन्स्टर से कई ज्यादा है, लेकिन फिर भी मैं उन्हें मारने के लिए स्ट्रगल कर रहा हूँ। ऐसा लगता है कि मुझे अपने स्किल के ऊपर काम करने की जरूरत है। तभी वो अपने पीछे देखता है जहाँ पे कई सारे मॉन्स्टर दूसरी ओर भाग रहे होते हैं। ये देखते हुए वो मन मन कहता है ये हेवन हॉर्न सैवेज वुल्फ्स के ग्रुप आखिर ये किधर जा रहे हैं, ये सब क्या हो रहा है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि लू यांग और उसकी टीम को पूरी तरीके से घेर लिया गया है, जहाँ पे वो मॉन्स्टर लू पर अटैक करती है, लेकिन लू उस अटैक को काउंटर कर लेती है और कहती है डैड जल्दी करो, मैं इसे ज्यादा देर तक रोक नहीं सकती। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि शान उस मॉन्स्टर के लीडर से लड़ रहा होता है। वो कह रहा होता है थोड़ी देर और रखो, मैं इस मॉन्स्टर को तुरंत मार डालूंगा। लेकिन तभी वो मॉन्स्टर वहाँ से घूमते हुए दूसरी तरफ जा रहा होता है, जो कि देखते हुए क्विंगसान काफी ज्यादा रन होता है। वो कह रहा होता है मॉन्स्टर ये तुम क्या कर रहे हो, भागो मत। और वो मनी मन कहता है ये heaven horn savage bull king बहुत ही ज्यादा चालाक है, अगर हम और थोड़ी देर करेंगे तो शायद हम सब मारे जाएंगे। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि लुयांग काफी ज्यादा कमजोर पड़ चुकी होती है। इसी के साथ उसके सामने वो बड़ा सा मॉन्स्टर होता है। इसे देखते हुए कियानशांग कह रहा होता है युवान जल्दी वहाँ से हटो, वो तुम्हें मार डालेगा। वो मन मन कहता है दत्तेरी की बहुत ही ज्यादा देर हो चुकी है। दूसरी तरफ यांग कह रही होती है डैड प्लीज मुझे माफ करना, लेकिन मेरा टाइम आ चुका है। तभी अचानक से उसके सामने वाले मॉन्स्टर के ऊपर अटैक करता है और वहाँ पे यही भी आता है। वो कह रहा होता है हे चिड़चिड़ी औरत, क्या तुम इसे हैंडल नहीं कर सकते? जो कि देखते हुए यांग कह रही होती क्या तुम परवट कही के तुम यहाँ पे कैसे आए? ये भी उसे कह रहा होता है मैंने तुम्हें कहा कि मैं परवट नहीं हूँ, और वैसे ये क्या चल रहा है, तुम कैसे गिर गए? तभी उसके पीछे से क्विंगशान आता है और कह रहा होता है मैं यांग के लिए एक बेहतर वेपन बनाना चाहता था, इसीलिए मैंने heaven horse savage bull king को निशाना बनाया, लेकिन अनएक्सपेक्टेडली थोड़ी सी चूक की वजह से वो मेरे जाल में नहीं फंस पाया। ये सुनते हुए ये भी कह रहा होता है अंकल लू ने तो सच में गड़बड़ कर दी। तो क्विंगशान उसके गले पे उस स्वॉर्ड को रख देते हैं और कहते हैं अपने वर्ड्स पर ध्यान दो बच्चे। तो ये भी कह रहा होता है प्लीज मुझे माफ कर दो। दूसरी तरफ उनके साथ ही कह रहे होते बॉस जल्दी करो, हम इसे ज्यादा देर तक रोक नहीं सकते। दूसरी तरफ उस किंग को देखते हुए क्विंगशान कह रहा होता है जब मैंने इस आदमी को डरा दिया है तो उसमें वापस लड़ने की कोई भी हिम्मत नहीं है, लेकिन धीरे धीरे इनके नंबर्स काफी ज्यादा हो रहे हैं। ये देखते हुए यांग कह रही होती है पिताजी चलो आगे बढ़ो और फाइट करो। तो क्विंगशान कहता है नहीं ये बहुत सारे हैं और मैं उन्हें खत्म नहीं कर सकती। तो यांग आगे बढ़ती है और कहती है मुझे इसकी परवाह नहीं है, मैं इसके मीट को खाना चाहती हूँ। तो क्विंगशन कहता है मेरा स्टेमिना खत्म हो चुका है यांगेर प्लीज मुझे माफ कर देना। तभी ये भी कह रहा था अंकल लू हमारे पास एक चांस है, तो अंकल लू क्या आप इनके हमले को तीन सेकंड के लिए झेल सकते हो? तो ये सुनते हुए लू कह रहा होता है तीन सेकंड, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली, लेकिन तुम क्या करने का प्लान बना रहे हो? तो ये भी कहता है समझाने का टाइम नहीं है, उन्हें तीन सेकंड तक रोकने के लिए मेरी मदद करो। ये सुनते हुए क्विंगशन कहता है धत तेरी की, आखिर ये बच्चा कब सुधरेगा? ये कहते हुए वो साइक्लोन ब्लेड का इस्तेमाल करता है और उनको रोकने लगता है। वो कह रहा होता है बच्चे एक बार जब मैं इस चाल का यूज कर लूंगा तो मेरे पास कोई भी स्टेमिना नहीं बचेगी और अगर तुम फेल हो जाते हो तो हम सब यहीं पर ही मारे जाएंगे। तो ये भी कहता है चिंता मत करो, मुझे अभी अभी इनफ लाइफ मिल चुकी है। और वो ऊपर उड़ते हुए मनी मन कह रहा होता है हेवन हॉर्न सैवेज बुल्स ये बहुत सारे हैं, अगर मैं अपना लेवल बढ़ा भी दूं तो शायद मैं उनका सामना नहीं कर पाऊंगा, तो इसलिए मैं उनके लीडर को पकड़ना चाहता हूँ और इसके लिए मैं अपना सब कुछ दे दूंगा। और इसी के साथ वो उनके लीडर के ऊपर अटैक करता है और उस पर अटैक करते हुए नीचे गिरा देता है, जो कि देखते हुए सभी लोग काफी ज्यादा होते हैं। इसी के साथ ये भी ड्रैगन डिसेंडिंग फिनिक्स स्लैश का यूज करता है और उस अटैक के साथ उस मॉन्स्टर को मार डालता है। इसके बाद वो कह रहा होता है अब ये खत्म हो चुका है और उसे मारने की वजह से सारे के सारे मॉन्स्टर वहाँ से भागने लगते हैं, जो कि देखते हुए उनमें से दो लोग आपस में गले लगा के रोने लगते हैं और कहते हैं ब्रदर हम तो बच गए। ये देखते हुए क्विंगशन कहता है अच्छा चलो इन दोनों को यहीं पर ही छोड़ देते हैं और उन्हें इन मॉन्स्टर को खिला देते हैं। ये सुनते हुए यांग कह रही होती है ठीक है तुम्हारी बातों से सहमत हूँ, मैं इन्हें नहीं जानती। क्विंगशान ये भी को देखते हुए कह रहा होता है ये बस मेरा इम्पल्सिव डिसीजन था और इसे तुम पर किया गया एहसान समझना। तो ये भी उसके पास आते हुए कह रहा होता है अंकल लुओ पोलाइट होने की कोई भी जरूरत नहीं है, हम तो एक दूसरे के काम आएंगे ही। देखते हुए क्विंगशन काफी ज्यादा गुस्सा होता है और मन मन कहता है ये बच्चा सचमुच काफी ज्यादा साहसी है, लेकिन इसके चेहरे को देखकर मुझे उसे सबक सिखाने की इच्छा हो रही है। ये भी उसे कह रहा होता है अंकल लुओ मैं इस मॉन्स्टर को अपने साथ ले जाऊंगा, ये काफी ज्यादा बड़ा दिखता है। और वो मनी मन कहता है ये तो एक ग्रेट फसल है, इसके साथ मेरे एट्रीब्यूट्स बहुत ही ज्यादा तेजी से बढ़ेंगे। तभी क्विंगशन कह रहा था रुको एक पल रुको। ये सुनते हुए ये भी कहता है क्या अंकल लुओ क्या हो गया है? क्विंगशन कह रहा था ये भी तुम्हारा टैलेंट काफी ज्यादा इंप्रेसिव है, लेकिन तुम्हारा इसे यूज करने का तरीका काफी ज्यादा बेकार है, मैं तुम्हें वो तरीका सिखाऊंगा जिनको मैं जानता हूँ और जिनका यूज मैं ताकत को हासिल करने के लिए करता हूँ। तो ये सुनते हुए ये भी काफी ज्यादा खुश होता है और कहता है चिंता मत करो अंकल, मैं जरूर आऊंगा। तो यांग उसे कह रही होती है हे परवट, बेहतर यही होगा कि तुम अपने कपड़े को बदल लो, ऐसा लगता है कि तुम सब कुछ रिवील कर रहे हो। तो ये भी कह रहा होता है हाँ तुमने बिल्कुल ठीक कहा। और फिर कुछ समय बाद हमें लुओ माउंटेन टाउन का सीन दिखाया जाता है, जहाँ यांग के घर के सामने जाते हुए ये भी कह रहा होता है तो ये लू फैमिली की ब्लैक स्मिथ की शॉप है। तभी उसके सामने यांग आती है और उसे कहती है हे वाइट स्प्राउट, मैंने सोचा था कि तुम हमें ढूंढ नहीं पाओगे। और वो एक अजीब से सूट में होती है जो कि देखते हुए ये भी काफी ज्यादा हैरान होता है। तो यांग उसे देखते हुए कह रही होती है हे क्या हुआ, तुम इतने ज्यादा हैरान क्यों हो, ये मेरा कॉम्बैट सूट है और हाँ हमारे वेपन भी बुरे नहीं है। ये भी इसे देखते हुए कह रहा होता है ऐसा इसलिए है क्योंकि अंकल लुओ ये करने के लिए काबिल है, तो तुम किस लिए दिखावा कर रहे हो। तो उसकी ये बातें सुनते हुए यांग काफी ज्यादा गुस्सा हो जाती है और कहती है कमीने अगर तुम लड़ना चाहते हो तो बस कहो, मैं तुम्हें मार डालूंगी।
यह भी कहता है मैं तुमसे नहीं डरता। तभी वहाँ पे कुंगशन आते हुए कह रहे होते हैं तुम दोनों मिलते हैं बहस क्यों करने लगते हो। ये कहते हैं वो उन दोनों को बहुत ही जोरों से मुक्का मारते हैं और कह रहे होते हैं क्या तुम दोनों इंसानों की तरह बिहेव नहीं कर सकते। तो ये सुनते हुए दोनों कह रहे होते हैं ये सब इसने शुरू किया। तभी कुंगशन ये भी से कह रहा होता ठीक है तुम दोनों शांत हो जाओ, आज मैं यांग के लिए एक नया वेपन बनाऊंगा। ये कहते हैं वो अपनी मशीन से उस हॉर्न को बाहर निकालता है और कहता है मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि पावर यूज करने के लिए स्पेशल मेथड का यूज कैसे किया जाए, तो इसे ध्यान से देखना। ये कहते हुए वो उसे निकालते हुए उसे पीटने लगता है। ये भी उसे देखते हुए मन मन कह रहा होता है ये तो अमेजिंग है, अंकल लुओ का हैमर ये चौड़ा नहीं है लेकिन उसकी पावर सरप्राइजिंगली बहुत ही ज्यादा बढ़िया है, ये सचमुच एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, मुझे इसे याद करना होगा। तभी उसे एक सिस्टम नोटिफिकेशन आता है जहाँ पे उसे बताया जाता है कि उसने एलिमेंट्री पावर में महारत हासिल कर ली है। ये देखते हुए वो काफी हैरान होता है और मनी मन कहता है मैंने इसमें पहले से ही महारत हासिल कर ली है, तो क्या मुझे अपग्रेडिंग जारी रखने के लिए वन थाउजेंड प्रोफिशिएंसी तक पहुंचना होगा। तो उसे ऐसा देखते हुए यांग कह रही होती है हे कमीने तुम इस तरह क्यों देख रहे हो, क्या तुमने ऐसा सीखा है। तो ये भी कह रहा था ऑफ कोर्स मैं एक जीनियस हूँ जैसे कि तुम जानते हो, तो मैंने ऐसे सीख लिया है। ये सुनते हुए यांग काफी ज्यादा गुस्से होती है और मनीमन कहती है ये कमीने इतना ज्यादा अहंकारी क्यों है, मैं तो सच में इसे मुक्का मारना चाहती हूँ। और ऐसे ही रात हो जाती है। हम देखते हैं वो वेपन बनकर तैयार हो जाती है जो कि देखते हुए यांग काफी खुश होती है और कहती है यह हेवनली हॉर्न फियर्स बुल और ये तो रेडी हो चुकी है। ये कहती है वो उसे पकड़ने जाती है जो कि देखते हुए कुंगशन कहता है ध्यान से। तभी वो जो स्वॉर्ड होती है वो हवा में उड़ने लगती है। ये देखते हुए सभी लोग काफी ज्यादा हैरान होते हैं। तभी वो स्वॉर्ड काफी तेजी के साथ यांग की तरफ बढ़ती है और टूट जाती है जो कि देखते हुए ये भी कह रहा होता है ये क्या हो गया, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आया। तो कुंगशन कह रहा होता है हाँ ये सब मेरी गलती है, मैंने ऐसी उम्मीद नहीं की थी कि ये मॉन्स्टर इतना ज्यादा जिद्दी होगा, उसमें अभी भी लड़ने की फीलिंग थी और वो सरेंडर करने के लिए तैयार नहीं था। अगर मैंने इसे पहले ढूंढ लिया होता तो मैं इसकी ट्रेनिंग जारी रखता और इसकी इच्छा पूरी करता। और वो यांग से कह रहा होता यांग प्लीज मुझे माफ करना, लेकिन तुम्हारा वेपन ये टूट चुका है। तो यांग कह रही होती पिताजी ये ठीक है, यहाँ तक एक नॉर्मल से वेपन के साथ भी मैं मार्शल आर्ट्स इंस्टीट्यूट के एक्सट्रीम तक पहुंच सकती हूँ। कुंगशान ये भी से कह रहा होता है प्लीज मुझे माफ करना, मेरा इरादा था कि मैं तुम्हें ये टेक्निक सिखाऊं लेकिन ऐसा हो गया ये मैंने सोचा नहीं था, प्लीज मुझे माफ करना। तो ये भी कह रहा होता है कोई बात नहीं अंकल, मैंने इसे पहले सीख लिया है। वो कह रहा होता है तुम्हें प्रैक्टिस करना जारी रखना चाहिए। रुको अभी तुमने क्या कहा, क्या तुम इसे पहले सीख चुके हो? तो ये भी कह रहा होता है हाँ। कहते वो एक स्वॉर्ड को निकालता है और कहता है अंकल क्या आप ये जांचने में मेरी मदद कर सकते हैं कि क्या इसमें कोई दिक्कत है? और ये कहते हैं वो स्वॉर्ड को लेते हुए उस पर हथौड़े से पीटने लगता है जिससे कि वो स्वॉर्ड टूट जाती है। ये देखते हुए कुंगशन मनी मन कह रहा होता है जिस तरह से वो अपनी पावर को पहले से बिल्कुल डिफरेंट फॉर्म में डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, ऐसा लगता है कि वो एक बार देख कर ही सीख चुका है। ये तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक एबिलिटी है, क्या ये बच्चा कोई मॉन्स्टर तो नहीं है? तो उसी तरफ ये भी उस टुकड़े को लेते हुए यांग से कह रहा होता है ए चिड़चिड़ी औरत पास एक डिसेंट वेपन है, अगर मैं इसके साथ तुम्हारा टेस्ट करूँ तो इसका क्या ख्याल है? तो वो क्या ही होती है, तो क्या तुम मुझे एक लॉन्ग स्पीयर देने के लिए तैयार हो? ये भी कहता है लॉन्ग स्पीयर ये तुम पर सूट नहीं करेगा। ये कहते ही वो उस टुकड़े को अपने जेब में रखता है और एक स्वॉर्ड को बाहर निकलता है एंड ये स्वॉर्ड हेवन की एस स्वॉर्ड होती है जो कि देखते हुए यांग काफी ज्यादा रन होता है।
ये भी उससे कह रही होती है ये मेरे फैमिली की कीमती स्वॉर्ड है, तो क्या तुम इसे चाहते हो? वो उसे कह रही होती है हाँ इसे मुझे चाहिए, लेकिन वैसे तुम्हें इतनी बड़ी स्वॉर्ड कहाँ से मिली? तो ये भी कह रहा होता है खैर ये मेरी एबिलिटी में से एक है, मैं दूर से किसी भी ऑब्जेक्ट को ला सकता हूँ, इसमें कुछ भी स्पेशल नहीं है। उसे लेते हुए यांग कह रही होती है ये एबिलिटी तो काफी अच्छी है, जब हम हंट के लिए बाहर जाएंगे तो ये हमारे लिए काफी मदद करेगा। ये सुनते हुए ये भी मन कहता है मैं सिस्टम के एग्जिस्टेंस के बारे में किसी को भी नहीं बताऊंगा और ये मेरा सबसे बड़ा ट्रम्प कार्ड है। एंड इसी के साथ साथ ये जो एपिसोड है वो यहाँ पर खत्म होता है। उम्मीद है तुम लोगों को ये एपिसोड अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा देना। उसी के साथ साथ इस वीडियो में 300 कमेंट करना मत भूलना और हाँ हमारे Second channel को भी सब्सक्राइब कर देना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए।